जहां हम बात करते हैं लिटरेचर की और ग्रामर की मैं देखती सकते हैं आपका अपने चैनल पर स्वाधत करती हूँ Welcome to my channel चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं आपकी जो क्लास है वो वक्षीट को लेके हैं मैंने नाउन के ओपर वक्षीट बनाए है जिसमें मैंने तीन काइन को प्रेजन किया है इसलिए क्लास को पूरी देखिएगा पीछ में स्किप मत करिएगा और ये बिगनर्स के लिए स्पेशली है क्योंकि मैं आपको बताई चुकी हूँ के लॉगडाउन सिरीज में मैं बिगनर्स को घ्रामर सिखा रही हूँ ये उनके लिए स्पेशली है साथी साथ जो पहले ही नाउन पढ़ चुके हैं जो पहले ही नाउन के बारे में जानते हैं वो भी इसे फिल कर सेख्के फॉर प्रेक्टेश और मैं जो नाउन की classes पहले शेयर कर चुकी उसका link मैं description box में दे दूँगी साथी साथ यहां screen पर आई का button आ रहा होगा, महां पे भी आपको suggestion में जाएटी तो चलिए अपनी class start करते ही, class अची लगे तो like, subscribe और share जरूर करिएगा तो let's start our class देखे दरा first question देखते है, capitalize the proper nouns in the following sentence यानि के आपको इसके अंदर capitalize करना, capitalize कहते हैं, एक punctuation होता है जैसे के कोई sentence है, गलत लिखा है, आगे पिछे लिखा है, उसको सही करके लिखना, full stop का स्कमाल करना, पहला letter capital बनाना, punctuation के भी मैं class बनाओंगी, फिर भी सिव आपको इसके अंदर capitalize करना है, जो proper noun है, क्या है, जो proper noun है, उसको आपको, जुसका first letter है, उसको बढ़ा करके लिखना है, ताकि पता चल जाए कि वो answer ठीक है, ठीक है, उसको capitalize करना है, जो pronoun है जैसे पहला है, Pandit Nehru was a famous leader, second, Agra is a famous for the Taj, India is the largest democracy in the world, the Ganga is a holy river, the British still honor the Queen, right, ये पहला question है, चली, अगला question देख लेते है, ठीक है, चली, second question देख लेते हैं, underline the material noun in each of these sentences, that means, आपको इसके अंदर से material noun को find out करना है, than उसे underline करना है, after underline, you comment me on comment box, right, आप मुझे comment करके answer बताएंगे मेरे comment box में, ठीक है, पहला question, पहला देखते है, Malaysia is the main producer of rubber, ठीक है, पहला इसके अंदर से material noun को find out कीजे, फिर उसे underline कीजे, right, I purchased a gold ring, plastic is for ordinary use, it consumes a bottle of milk every day, right, first of all, you underline the material noun, right, then you comment me on my comment box, ठीक है, चाहिए, थर्ड कोशन देखते है, लुक, identify the common nouns in the following sentences, that means you find out common nouns, already मैं इसका एक वीडियो बना चुकी हूँ, और आपको share भी किया है, मैं लिंक दूँगी, मैं बार बार आपको बूल रही हूँ, मैं लिंक दूँगी, आप महा जाके पहले उसे prepare कीजेगा, then after solve it, right, next लिखते हैं, आगे, my brother swims like a turtle, the temple was birth before my father was born, next है, the monkey was hanging from a branch, right, question number 3 के 3 मैंने options दिये हैं आपको, इनको आपको solve करना है, और फिर आप मुझे comment box में लिखके बताएंगे, यह आपकी worksheet है, noun की, जिसमें मैंने आपको 3 nouns को cover किया है, उनकी questions बनाए हैं, और आपके साथ share किये हैं, ठीक है, I hope so, आपको यह worksheet अच्छी लगेगी, easy लगेगी, तो आप मुझे जरूर comment box में answer लिखके भीजिएगा, मैं देखूंगी, और आप मेरे channel को subscribe कीजिएगा, bell icon दवाईगा, like भी जरूर कीजिएगा, चलिए फिर अगली class में मिलते हैं, तब तक के लिए, okay, tata, bye bye, नमस्ते.